Hey guys, welcome back to a brand new video अब ये है guys, Antec का P20C, एक ARGB cabinet ज़्यादा बात निकरूँगा, स्टार्ट करते हैं इसके रिव्यू My name is Kashish and you are watching TechnoCash अगर आपका भी इंटरस्ट है ऐसे PC builds में, PC peripherals में ज़्यादा कुछ निकरना, नीचे दिए ही सब्सक्राइब के बटन को अभी के भी प्रेस करो और हाँ, और हाँ, प्रेस प्रेस बेल आइकन फॉर आल नोटिफिकेशन्स ओके अब ये एंटरस्ट का P20C, एक ARGB cabinet दिखने में कैसा लगता है अब यहाँ पर लुक्स मुझे परसनली बहुत अच्छी लगी, यहाँ इस फ्रेंट में जो आपको ग्रिल मिलती है मैशी स्टाइल में नहीं कौँगा, मतलब यह रिजाइन इसका फ्रेंट में न, वो फैंस की brightness and everything looks को न, काफी enhance करती है, और काफी crazy सी look देती है, मुझे काफी अच्छा लग रहा है, aggressive सा लग रहा है compact के साथ साथ यह एक बढ़िया cabinet भी है दिखने में, वहीं, बात करूँ मैं इसकी build quality अब भाई, यहाँ पर न, यह जो cabinet है भाई, इसमें तीन चीज़े यूज़ हुई है, वो भी अच्छी क्वाल्टी में, वहीं आपको मिल जाएगा, USB 3.0 के 2, यहाँ पर आपको मिल जाएगी, Type-C 3.2 का यहाँ पर Gen 2 है, तो भाई, यहाँ पर Type-C मतलब एक अच्छे रेवल की Cabin उसमें आज के टाइम पर आती है, जो कि अच्छी चीज़ है, काफी Fast रहती है अपके Connectivity उससे, हाँ तो वहीं बात करूँ मैं, आपको Top पे मिलते है Dust Filter, आपको Bottom पे मिलते है Dust Filter, जो कि भाई, Unexpected सा, जिस Quality में यहाँ पर, PSU Shroud के नीचे यहाँ पर Dust Filter दिया है, भाई, Unex Easily यहाँ पर इसका Front Panel निकल जाता है, जो कि One Handed मैंने पहली बार किसी Cabinet में अपने Experience में देखा है, उस Panel के पीछे भी आपको मिलता है, यहाँ पर Dust Filter, जो कि काफी Superior Quality में है, उसके पीछे तो आपको पता ही है, यहाँ पर Pre-Installed 3 ARGB Fans मिल जाते हैं, आपको 120 mm के PWM Fans, अब ठीक है Easily control करो LED बटन से, या फिर आप उसको Motherboard से भी Sync कर सकते हैं, तो वह आपके उपर है, फिर से मैं यह बात बोलने तो, तो वह आपके उपर है, अब अंदर की बात करते हैं, और Deep जाते हैं, और कितने fans support करता हैं, फ्रंट में ही आप यहाँ पर 120 mm के 3 या फिर आप 140 mm के 3 यू fans यूज कर सकते हैं, और, exhaust fans जो आपको पता है, 120 mm बड़े आराम से यूज कर सकते हो, तो हाँ, fans हवादार बहुत होने वाला, यह वाला cabinet, वही पर बात चल रही थी, fans की तो बात करते हैं, इसकी liquid cooler कहां तक का support करता है, यहाँ पर top side में, 360 mm का liquid cooler बहुत आराम से support करता है, ग इसकी दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाली, वहीं बात करूँ गाइस, मैं आप एर cooler की न, तो एर cooler यहाँ support करता है, मतलब 170 mm की clearance आपको बड़ी easily मिल जाएगी, इस वाले cabinet के अंदर, अब एक मिनट, यहाँ पर मैं side panel को open करता हूँ, और आपको बताता हूँ, कितने mm का graphic card, और यहाँ पर भाई, कौन-कौन सा motherboard आप यहाँ पर लगा सकते हो, ओके अब एक बात बोलूगो भाई, इसको open करते हैं न, मुझे यहाँ पर जो rubber के holes, rubber coated holes, जो भी कहलो यह मिलते हैं न, मेरे लिए बहुत premium चीज़ थी भाई, मतलब सही आ गया है, इसको देखके, इसको feel क करके, तो हाँ, इस segment में है यह चीज़ मिली है, मेरे लिए first experience था, तो भाई, मुझे बहुत बढ़िया लगी, and हाँ, यहाँ पर एक चीज़ हो रहा है, जो कि मुझे दीखी, जो कि भाई, यहाँ पर आपके GPU को support देने के लिए हमें यहाँ पर एक lever सा मिलता है, जो कि totally आप आप उसको up and down and right left कर सकते हो, बड़े अराम से, hand screw है उसमें, thumbscrew जो कहते हैं, वो अराम से lose and tight करके आप बहुत easily कर सकते हो, and बात करते हैं, कोन कोन से motherboard support करता है, काईज, यहाँ पर जो यह motherboard support करता है, EATX, ATX, micro ATX, guys, IATX, sorry, और काईज, हाँ, यहाँ पर हाँ आपको बेख़ में, यहाँ पर होता है, यहाँ पर 330 mm तक का, मतलब बहुत बड़ा, वो भी यह support करता है, और क्या चाहिए, यार, मुझे तो समझ नहीं आ रहा, वही बात करूँ मैं, GPU की, guys, यहाँ पर 375 mm तक का GPU, यह वाला cabinet support करता है, चाहे vertically, चाहे आपको उसे होरं जोन तरी लगाओ, आपकी मर्जी है, यहाँ पर बात करूँ मैं, आपको PSU की, PSU कहां तक की support करता है, यह, guys, PSU support करता है, यहाँ पर 205, तो हाँ, guys, यहाँ पर back panel open हो गया है, and guys, back panel open करने के बाद, हमें first चीज क्या मिलती है, बहुत बढ़िया से, यहाँ पर cable management रो रखी है, जो कि आपको यह तो guys, वहाँ से आप इसमें और भी fans add कर सकते हो, and guys, वो easily आपके लग उपर जो button LED का, उससे control हो जाएंगे, बड़े अराम से, काफी सारा उसमें और भी ports है fans जो आप add कर सकते हो, and थोड़ा सा नीचे आते हैं, guys, यहाँ मिलता है हमें, हमारी hard drive का case, जहाँ से आप यहाँ प guys, यहाँ पर back side मैं जो एक चीज़ और notice करी, guys, वो यह है कि यहाँ पर आपको cable management के लिए भी काफी space मिल जाता है, मतलब एक तो gap भी काफी है, and guys, यहाँ पर अच्छा खासा systematically आपको space मिल जाता है, और हाँ, एक चीज़ मुझे unique क्या लगी, sometimes क्या होता है भाई, यहाँ पर के उस side वाला आपने डाल नहीं है, यहाँ पर back side से नहीं का आपको tray मिलती है, guys, उस tray को आपने unscrew करना है, and अप उस tray, guys, आपने PSU को पर mount कर लो, screw tight करकर, guys, आपकी जो PSU है, पीछे से ही डल जाएगी, मतलब आप पीछे से ही डाल, मतलब, यार, इसके बिलकुल back end side से, आप आप अराम से अंदर डाल सकते हो, PSU को, and काफी easily अपनी cables को बाहर निकाल सकते हो, मतलब, आपको ऐस सच न, अपनी tray नहीं निकालनी पड़ेगी, थोड़ी सी भी, अगर आपकी power supply बड़ी सी भी बड़ी है, या whatever, जो भी आप रिजन समिच लो, तो हाँ, पीछे से आप डा सकते हो, बड़े अराम से, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने सारे points कवर कर लिए, रह गया है, तो एक point हो है, इसकी pricing, अब गईज इसमें बहुत सारे variants हैं, यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, 8500 के आसपास, हाँ, तो बड़े अराम से, description में लिंक दे दूँगा, buying link दे दूँगा, वहाँ से भी buy कर सकते हो, इसको, अब आपको पता है क्या करना है, ज्यादा तो कुछ नहीं करना, बस नीचे दिये subscribe को, आपने subscribe करते हैं, वीडियो को like करते हैं, cabinet buy करना है, तो buy कर सकते हो, मुझे पसंद आया है cabinet personally, so अब आप